इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करेंगे उसका ब्रांड नेम है valcard tablets. Valcard tablets में दो तरह की ड्रग्स आती हैं, सबसे पहले amlodipine और दूसरी है साथ में valsartan. मैं बता दूं, amlodipine और valsartan दोनों ही ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती हैं, लेकिन amlodipine एक्शन परफॉर्म करेगी हार्ट के ऊपर, यानी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, जबकि आपके पास जो valsartan है वो ब्लड वेसल्स पे काम करती है। इस वजह से ये दोनों मिलकर ब्लड प्रेशर को बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। फिर आप देख सकते हैं five by eighty M G, five है amlodipine, एटी है valsartan. लेकिन इसके अलावा और भी कम्बिनेशन आती हैं, जैसे five by one sixty, five by three twenty या टेन बाई वन सिक्सटी और टेन टेन बाई थ्री ट्वेंटी। अब जब हमने ब्लड प्रेशर की बात की, ब्लड प्रेशर को हम मेडिकली कहते हैं hypertension. तो जिन लोगों को hypertension होती है ना, सबसे पहले कम डोज से स्टार्ट करते हैं, चाहे पाँच बटा अस्सी लें या स्टार्ट लें पाँच बाई एक सौ साठ M G per oral per day, यानी दिन में एक ही टैबलेट ले सकते हैं। इस पैकिंग में आपके पास टू टैबलेट्स आ रही हैं। अब आपके पास अगर ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं हो पा रहा तो आप डोज को इंक्रीज़ भी कर सकते हो। Ten M G per day amlodipine और three twenty M G valsartan इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो आपके पास मेनली कंट्रोल करेगा ब्लड प्रेशर, लेकिन याद रखें अक्सर ब्लड प्रेशर प्रेगनेंसी में भी हो जाता है, तो प्रेगनेंसी में ये ड्रग्स नहीं देनी क्योंकि ये बच्चे के ऊपर बुरा असर डाल सकती हैं, फीटल हार्म हो सकता है। इस वजह से जब भी प्रेगनेंसी में आप ब्लड प्रेशर महसूस करें तो अपनी गायनाकोलॉजिस्ट के मशवरे के मुताबिक ही आप ड्रग्स का इस्तेमाल करेंगे। और कुछ एडवर्स इफेक्ट्स देखा जाए तो ऐसी ड्रग्स की वजह से अक्सर हेडेक भी हो जाता है या ब्लड के अंदर कुछ मुख्तलिफ यूरिया नाइट्रोजन वगैरह भी बढ़ सकते हैं। और अगर आगा आपको एलर्जी है या हाइपर सेंसिटिविटी है valsartan से या amlodipine से, तो आप अपनी ड्रग बदल सकते हैं, डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक ही ड्रग बदली जा सकती है। इसके अलावा मुख्तलिफ ड्रग्स जैसे एलिस्कायरिन या डेंट्रोलिन, इनके साथ सीरियस इंटरेक्शंस रखती हैं, तो कभी भी इनको मिलाकर आपने नहीं लेनी और अपने डॉक्टर से मशवरा लाजमी कर लेना है। सो ये थी हमारे पास ड्रग valcard. इसके अलावा अगर आपका कोई Question हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। साथ ही चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।